पाकिस्तान मैच जीत गया। यस! पिकनिक पर हूँ, पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है।
तो अभी अपना फ़ोन उठाइए और Sama एसएमएस न्यूज़ अलर्ट्स हासिल करने के लिए एस ए टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। Sama एसएमएस न्यूज़ अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है।
अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपको हम कहते हैं खुश आमदीद प्रोग्राम Hum Log और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हम आपके लिए पेश कर रहे हैं अंदरून शहर लाहौर से। ये भाटी गेट का इलाका है, जोगी मोहल्ला है, जहां पर अभी हम मौजूद हैं और ये इलाका, इसकी गलियां तारीकी में डूबी हुई हैं। जी हाँ, आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं बिजली की तवील लोड शेडिंग, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में Pakistani शहरी परेशान हैं। शहरों में 16-16 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है, देही इलाकों में 20 घंटे 22 घंटे जीना मुहाल है। और किस तरीके से सब गुजारा कर रहे हैं ये हम आज के प्रोग्राम में आपकी खिदमत में पेश करेंगे, ताकि तमाम हुक्मरानों तक अवामी राय पहुंचे कि अवाम क्या चाह रही है। ये जो शॉर्टफॉल है, तलब बहुत ज़्यादा है, रसद जो है उसके कंपैरिजन में कम है। जो अभी शॉर्टफॉल है वो 6802 मेगावाट है। जी हाँ, 6802 मेगावाट है। और अब ये मजाक बनता चला जा रहा है कि जब शॉर्टफॉल बढ़ जाता है, लोग एहतजाज करते हैं, सरापा एहतजाज होते हैं, सड़कों पर एहतजाज किया जाता है, ताजर एहतजाज करते हैं, तलबा एहतजाज करते हैं, एक आम शहरी एहतजाज कर रहा होता है, तो इस लोड शेडिंग को ख़त्म कर दिया जाता है, या सूरत हाल को बेहतर बना दिया जाता है। लेकिन वो सिर्फ एक मुख्तसर अरसे के लिए होता है, फिर उसके बाद दोबारा वही रोज़ का रोना, वही बच्चों का रोना, स्कूल बच्चे देर से जाते हैं, अस्पतालों में मसाइल का सामना है, घरों में बिजली नहीं है, सब परेशान है, अगर कोई बीमार है तो वो और बीमार होता चला जा रहा है। और जिस इलाके में भी हम मौजूद हैं यहाँ पर बिजली गई हुई है, यहाँ पर लोड शेडिंग है। अभी हमने अपना इंतज़ाम किया है, जनरेटर लगा के यहाँ पर लाइट का इंतज़ाम किया है ताकि यहाँ पर लोगों से बात की जा सके और उनसे उनकी राय जानी जा सके कि इस बिजली की तवील लोड शेडिंग से वो किस हद तक मुतासिर हो रहे हैं और उनकी दिल की कैफियत क्या है और हुक्मरानों के बारे में उनकी क्या राय है। क्या हुक्मरानों पर कोई एतमाद है? जो वादे हुक्मरानों की तरफ से अक्सर किए जाते हैं कि जी मसला हल हो जाएगा, मसला हल हो गया है, सूरत हाल बहुत बेहतर है और अब इसी तरह से बेहतर रहेगी। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि आपने सुन लिया जो भी मैंने कहा, आपकी दिल की क्या कैफियत है, ये हम आपकी ज़ुबानी सुनना चाहेंगे।
ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ। ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ ਦਾ ਇੰਤਹਾ ਹੋ ਗਈ ਏ। ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬਹੁਤ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਮਾਵਾਂ, ਭੈਣਾਂ, ਭਾਈ, ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਕਈ ਬ- ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੌਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਫ- ਫਨਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲੋ- ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰੀ ਐ- ਵੱਧ ਗਈ, ਐਨੀ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ, ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ ਨੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਤਬਾਹ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦਾ ਬੁਹਰਾਨ ਖਤਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਇਹਦਾ ਬੁਹਰਾਨ ਖਤਮ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਜਮ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਿੱਲ ਆਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਡੰਡੇ ਮਾਰਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ।
ठीक है, आपने कहा कि बिजली का बिल आप जमा नहीं कराएंगे, आपके हाथ में बिजली का बिल है, क्या कहना चाह रहे थे? बिजली का बिल हाथ में आपने क्यों पकड़ा हुआ?
बिल हमसे नहीं दिया जाता बिल, ये लो पकड़ो पकड़ो, ये हम नहीं देंगे बिल।
लेकिन अगर आपने अपने बिजली के बिल को इस तरह से फाड़ दिया है, ये भी तो गलत है ना कि अगर अदायगी तो हमें करनी है, इस्तेमाल तो हम कर ही रहे होते हैं ना।
हम कहाँ जाए गर्मी में? हम ਬੱਤੀ ਆਂਦੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ? ਸਾਡੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਦਮੀ ਪਰਸੋਂ, ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਲੱਭ ਲੱਭ ਮਰ ਗਏ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਾ। ਐਡੀ ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ, ਅਸੀਂ ਬ- ਚਾਰਜਰ ਲੱਭਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਬੱਤੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਈਏ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ? ਸਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਾ ਕਿਧਰੋਂ। ਅਸੀਂ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਮੁੰਡੇ ਉਰੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਲਿਆਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਵਾ ਕੇ ਦਫਨਾਇਆ। ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਬੱਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਡੰਡੇ ਮਾਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਡੰਡੇ ਮਾਰਾਂਗੇ।
ठीक है जी, आपका ये कहना है आप एहतजाज अपना इस तरीके से रिकॉर्ड कराएंगे कि आप अपना बिजली का बिल नहीं जमा कराएंगे। जी भाई, आप क्या कहेंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम साथियों का नाम मुल्क ਦੇ ਵਿੱਚ बेरोजगारी, बिजली की वजह से रोटी नहीं है, कुछ नहीं है। ਜਿਹਨੇ ਰੋਟੀ ਕੱਪੜੇ ਮਕਾਨ ਦਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ, ਉਹ ਜਨਾਜ਼ਾ ਸਾਡਾ ਉਠਾ ਰਹੇ ਵੇ। ਅਸੀਂ ਅਵਾਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿੱਧੀ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਆ, ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ बीमारी कोई नहीं, बीमारी सबसे बड़ा बिल है। बत्ती आती नहीं और बिल आई जाते हैं, बिल आई जाते हैं। खुदा का खौफ होना चाहिए। हम किधर से डाके मार के पैसे ले आए? बच्चे परेशान, रोटी कमाने के लिए पैसा नहीं है। हम सोएंगे तो उठा उठ के पैसे कमाएंगे ना। ਸੋਨੇ ਸੌਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ, ਬੱਤੀ ਗਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਰੋ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਹੋਰ, ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਦਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਲਈ ਮੁਲਕ ਦਾ ਸੋਚੇ, ਆਪਣਾ ਨਾ ਸੋਚੇ। ਤਕਲੀਫ ਸਿਰਫ ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ को है, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ। ऐश मौजां ही ले जा रहे वे। जब इलेक्शन की बारी आती है, वोट हम पाते हैं, हम इसको बनाते हैं, ये ऐश करते हैं, हम धक्के खाते हैं। या खुदा का खौफ।
ठीक है, आपने कहा कि जी अवाम रुल रही है, धक्के खा रही है और हुक्मरान, जब हुक्मरानों ने वोट लेना होता है तो आपके पास आ जाते हैं।
बिल्कुल।
मुझे अभी भाई ने यहाँ पर बात की, रोटी कपड़ा मकान की बात की, सियासतदानों की, हुक्मरानों की बात की।
बिल्कुल।
हुक्मरानों का ये कहना है कि जी देखिए, हम अवाम का भला ही सोचते हैं। अभी कल ही रात में बारह बजे के बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हुई है, तो उन्होंने उनका ये कहना है कि देखिए जब मुमकिन होता है तो फिर हम वो इकदाम करते हैं, वो हम हमारी तरफ से कदम उठाया जाता है जो कि अवाम की बेहतरी के लिए होता है।
असल में जो चीज़ ज़रूरत है आवाम की, वो आवाम को मुयस्सर करना ही हुक्मरानों का काम है। और उसके बाद देख ले, एक तो लोडी लोड शेडिंग की वजह से तबाही है, उसके बाद आप इदारों में जाएं, इदारों में कोई काम नहीं होता। 2005 से लेके अब तक सात साल हुआ है मेरी बिजली इन्होंने काटी है और लाकानूनियत की इंतहा की हुई है। अदालतों में मुझे ख़राब किया इन्होंने, अदालतों में खरीद फरोख्त किया इंसानों का। 2005 से लेके अब तक बिजली एक इंसान की कटी हो, वो क्या करता है, क्या करेगा? खुदकुशी के अलावा कोई रास्ता है?
ये विफाक का काम है, हम कहाँ जाएं?
मुझे बताएं आपकी बिजली काटी क्यों गई थी?
ये इन्होंने एक झूठा डिटेक्शन बिल मुझ पे डाला और आज खुद महकमा तस्लीम करता है कि हमने गलती की है। मेरे एक शक की बुनियाद पे मुझे तबाह किया, लेकिन महकमे के 90% गलतियों को कोई उस पर असरअंदाज नहीं है, कोई उनको पूछने वाला नहीं है कि आप सरासर गलती करते हैं तो ये गलती किस खाते में जाते हैं। हर चीज़ अवाम बर्दाश्त करेगी, अवाम को ये बर्बाद कर रहे हैं, बजाय कि हमें कारोबार दें, हमारे कारोबार तबाह कर रहे हैं और हम कहाँ जाएं। और देख लें लोड शेडिंग के साथ पूरे मुल्क तबाही के घेरे में,
ठीक है, आपने कहा जी पूरा मुल्क जो है वो तबाही तबाही के तबाही के गहरे में है।
के घेरे में।
मुझे ये बताइएगा, आपसे हम बात करना चाहेंगे कि जो अभी यहाँ पर साथियों ने कहा, दोस्तों ने कहा कि बिजली की लोड शेडिंग की वजह से वो कितने सताए हुए हैं। आपने अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा अरसा, एक बहुत हिस्सा उस दौर में भी गुजारा कि जब लोड शेडिंग होती नहीं थी, लोड शेडिंग क्या थी शायद किसी को पता भी नहीं था। अब इस दौर में लोड शेडिंग क्या है, बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर है, क्योंकि सब पूछते हैं कि बिजली कहाँ गई, बिजली क्यों नहीं है, गर्मी से सब रोते हैं। 45 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो अगर दर्जा हरारत हो तो उस उस गर्मी में बिजली ना हो तो कैसे कोई गुजारा करेगा?
करेंगे जैसे ना वो ना वो पढ़ाई कर सकते हैं, ना वो इबादत कर सकते हैं, ना कहीं जा सकते हैं, ना ही कहीं आ सकते हैं। क्या करेंगे वो, क्या करेंगे? कैसी तरक्की होगी? ये खुददार कौमों की, ये ऐसे खुददार कौमों को ऐसे होती हैं ये खुददार कौमें हैं। ये तो जहालत आ गई बिल्कुल हमारे के लिए।
ठीक है, आपने कहा ये जहालत का दौर है, ये हम ज़माने जहालियत में दोबारा लौट के चले गए। अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि हुक्मरान अवाम के मुखालिफ नहीं हैं, अवाम दोस्त हैं, और एक ऐसे मौके पर कि जब इलेक्शंस करीब हैं, ये मतलब अपनी टर्म कंप्लीट करने जा रही है गवर्नमेंट, और इलेक्शंस में अब जाते हुए उनको यकीनन आप सबके साथ की ज़रूरत होगी, आप सबका सपोर्ट चाहिए होगा उन्हें, तो अगर हुकूमत के बस में होता तो ये सब कुछ ना कर रहे होते। हुकूमत के बस में नहीं है, वो कहते हैं जी इतना मसला पहले से चल रहा है मुशर्रफ दौर का कि अगर हमारे लिए मुमकिन होता तो हम क्यों बिजली बंद करें।
लेकिन जब ये बिजली बंद करते हैं तो वो मुशर्रफ का दौर सुना देते हैं। तो जब ये बिजली आती है वो कहाँ से आ जाती है? जब इनके घरों में जाके देखे कहीं बत्ती बंद है, इसकी किसी की बिजली बंद है, किसी की बंद नहीं है, सिर्फ हमारी बत्ती बंद है गरीब आदमी की। और ये बच्चे जो हैं पढ़ने के लिए जाते हैं स्कूल में तो बत्ती गायब है, कहाँ पढ़ते हैं? घर में बैठे हैं, कारोबार है कोई नहीं, तो कहाँ से लाएंगे लोग? बिल इतने इतने भेज रहे हैं, बिल इतने इतने भेज रहे हैं किसी के घर में।
जी जी।
ए, ए, उधर वो एक मिनट, उधर बत्ती आई क्यों? उधर ये उधर अस्पताल हैं, ये है वो है। क्या ये जो बच्चे ये बच्चे हैं ये अस्पताल में मर जाएंगे इधर ही? इनका कोई वाल वारस नहीं है।
जी।
देखें ना, हॉस्पिटल में एक मरीज़ दाखिल है, उसका ऑपरेशन हो रहा है, तो वहाँ बत्ती चली जाती है, मरीज़ मर जाता है, अब वो किसके सर पे डालेंगे, कहाँ डालेंगे?
लेकिन इन अस्पतालों में बहुत से ऐसे ऑपरेशन होने थे अभी इन्हीं दिनों में जिनको मुलतवी कर दिया गया है इस वजह से कि बिजली नहीं है।
तो फिर वो मुलतवी तो कर दिया गया, तो उनकी श्योरिटी इनके पास है कि वो आदमी बच जाएंगे। जिसका ऑपरेशन ज़रूरी है उसका ऑपरेशन रोक दिया जाता है कि जी लाइट नहीं है, तो इसको श्योरिटी है इनके पास कि वो बच जाएगा, तो जिसका आदमी मर जाए वो कहाँ जाए, किसके पास जाएगा?
बिजली तो किसी हद तक गर्मियों, सर्दियों में चले हम कहते हैं कि बर्दाश्त की जा सकती है कि ठंड है, घर में आराम से बैठा जा सकता है, बच्चों ने पढ़ना है तो कोई बल्ब का या किसी तरह से, किसी भी तरह से कोई लालटेन जला के आप गुजारा कर सकते हैं। लेकिन गर्मियों में तो सबसे बड़ा मसला ये अगर बिजली ना हो कि गर्मी इतनी ज़्यादा होती है कि लोग अगर कोई सही भी है तो वो बीमार हो सकता है।
बीमार मेरी वतन अजीज़ से एक अल्तमास है, ख़ासकर यूथ से, कि आप एहतजाज करें, लेकिन गवर्नमेंट के जो एम एन एज है ना, जो मुफाहमत के नाम पे पैसा लेते हैं पचास पचास करोड़, आप उनके घरों में जाके वहाँ एहतजाज करें, उनको बाहर ना निकलने दें। और यकीन से मैं कहता हूँ कि ये बत्ती ये दो चार रोज़ में बंद हो जाएगी। ये करप्ट करप्ट लोग हैं, आईपीपीज़ को पैसे नहीं देते और वो बत्ती बंद कर देते हैं। आप सब लोगों से मेरी पूरे वतन अजीज़ से ये अल्तमास है कि आप एहतजाज करें, पूरा मन करें, सड़कों में ना जाएं। इनके जो गवर्नमेंट के अलाई हैं ना, सब जो बैठे हुए हैं असम्बली में, पैसे खा रहे हैं, लूट मार कर रहे हैं, आप उनके घरों में जाके एहतजाज करें। और मैं आप दावे से कहता हूँ कि ये आपकी बत्ती दो चार रोज़ में ठीक हो जाएगी।
ठीक है, आपने कहा एहतजाज करें और एहतजाज उनके घरों के बाद जाके किया जाए जो हमारे हुक्मरान हैं, जो फैसले करते हैं, हमारी ज़िंदगी के, हमारे मुस्तकबिल के फैसले कर रहे हैं, मुल्क के मुस्तकबिल के फैसले कर रहे हैं। लेकिन भाई मुझे ये बताइए कि हुकूमत, अगर आप ये नहीं समझते कि वाकई में उनके बस में अब नहीं है, वो भी अब इतना एहतजाज हुआ है, फैसलाबाद में एहतजाज आज हुआ, ट्रेन रोक के लोगों ने एहतजाज करना शुरू कर दिया, लाहौर शहर में एहतजाज होता रहता है, मुल्क के दीगर हिस्सों में एहतजाज होता है, तोड़ फोड़ होती है, जलाओ घेराव होता है, टायर जलाए जाते हैं, फिर पुलिस का पुलिस का लाठीचार्ज होता है, लोगों को मुंतशिर किया जाता है, फिर कोई इलेक्ट्रिक पावर कंपनी के दफ्तर पर धावा बोल दिया जाता है। तो फिर भी अगर लोड शेडिंग हो रही है तो फिर इसका मतलब है कि कंट्रोल से बाहर है ना।
इनके कंट्रोल में सब कुछ है, ये खुद कुछ ही नहीं कर रहे, ये अपनी दौलत बाहर से लेके आए।
नहीं, क्या क्या करें? क्या आपको लगता है क्या सियासत की जा रही है बिजली के साथ?
कुछ सियासत की जा रही है, खास करके पंजाब को डुबोया जा रहा है, पंजाब की सनत हर चीज तबाह की।
कराची में भी लोड शेडिंग हो रही थी पिछले दिनों, वहां पे भी एहतजाज हो रहा था, लोग एहतजाज कर रहे थे वहां।
पंजाब से बिजली सप्लाई वहाँ भेजी जाती है, फिर पंजाब को बिजली पूरी नहीं मिल रही, इस समय पंजाब की सनत हर चीज़ तुलबा हर चीज़ को पंजाब को तबाह किया जा रहा है। कुर्बानी देने के लिए हर चीज़ पंजाब आगे होता है। एक बल्ब एक पक्का जलता है, साढ़े पाँच हज़ार का फुल चार्ज लगा के बिल भेजा हुआ है इन्होंने।
ठीक है, लेकिन आपका ये ये जो ये जो आपका बिल है, इसको एक सेकंड मैं देखना चाह रहा था, इसमें तो आप जो पाँच हज़ार रुपये की बात करें, ये तो ग्यारह सौ तिरपन रुपये है।
तो इस दफा बिल देना नहीं इस दफा। हाँ वो देखें।
जी,
जी जी, एक पंखा चलता है और एक घर का सेवर चलता है, पाँच हज़ार पचहत्तर रुपये बिल है, कोई एसी नहीं लगा हुआ, कोई कुछ नहीं लगा हुआ, आप आके चेक कर सकते हैं।
पाँच हज़ार छिहत्तर रुपये। ठीक है, आपके घर में कोई कूलर नहीं लगा हुआ, एसी नहीं चलता है, सिर्फ पंखा है।
कुछ भी नहीं लगा हुआ, नहीं चलता जी।
और आपका बिल जो है ये हर माह इतना ही आता है या सिर्फ इस माह आया?
जी, पिछले माह भी इतना था, तकरीबन साढ़े चार हज़ार रुपये बिल था।
ठीक है
ठीक है, उससे पिछले माह भी तकरीबन इतना ही था।
ठीक है, ये तो आठ आठ हज़ार भी बिल आता रहा है, सात सात हज़ार भी बिल आता रहा है।
जी, ये देखें ना, देखें आप,
और दिसंबर में आपका सात हज़ार रुपये बिल कैसे आ गया?
देखें ना आप, दिसंबर में सात हज़ार रुपये बिल कैसे आ सकता है?
ठीक है, ये हालात हैं जी। आप में से कोई और अपनी राय का इजहार करना चाहेगा? जी।
ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਮਸਲਨ ਫਿਊਲ ਐਡਜਸਟ, ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਫੀ ਯੂਨਿਟ 2 ਰੁਪਏ ਵਧਾਤਾ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਜਾਂ ਤੇ ਇੱਕੋ ਦਾ ਹੀ ਬੰਬ, ਬੰਬ ਮਾਰ ਦਿਓ ਨਾ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਮਰ ਜਾਣ, ਐਸਾ ਕੈਮੀਕਲ ਪਾ ਦਿਓ ਕਿ ਆਵਾਮ ਸੌਂ ਜਾ, ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੇ ਹੀ ਨਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਹੁਣੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਪੈਟਰੋਲ 10 ਰੁਪਏ ਘਟ- ਵ- ਘਟਾਤਾ। 15 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਸਾਡੀ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪੈਟਰੋਲ ਮਹਿੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬਜਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਕੌਣ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਪੈਟਰੋਲ ਨੂੰ ਸੈੱਟ ਕਰੇਗਾ? ਅੱਜ 10 ਰੁਪਏ ਵੇ, ਅਗਲੇ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ 20 ਰੁਪਏ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਕਿਰਾਏ ਐਡਜਸਟ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਗੇ? ਦੂਜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿੱਥੇ ਐਡਜਸਟ ਹੋਣਗੀਆਂ? ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਨਾ ਖਰਾਬ ਆਪ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਲੜਾਈਆਂ ਲੜਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਆਵਾਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਧਿਆਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਹੁਣੇ ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਰ ਆਏਗਾ, 3 ਦਿਨ ਬਿਜਲੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਆ ਪਰਸੋਂ ਇੱਥੇ ਸਿੱਖ ਆਏ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਬਿਜਲੀ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਲੋਡ ਸ਼ੈਡਿੰਗ? ਕੋਈ ਫੀ ਯੂਨਿਟ 2 ਰੁਪਏ ਵਧਾ ਦੇ, ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਨਾਲ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਟੀਕਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਨਾ। ਆ ਫਿਊਲ ਐਡਜਸਟ ਜਿਹੜਾ ਵੇ, ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ, ਇਹ ਕੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ? 7000 ਬਿੱਲ ਹੈ, 2000 ਫਿਊਲ ਐਡਜਸਟ ਦਿਓ। ਜੇ ਤੇਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਲਾਲਟਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਤੇਲ ਸਸਤਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਉਹੀ ਬਾਲ ਲਈ ਅੱਜ ਤੋਂ 25 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਾ ਰਿਵਾਜ। ਫਿਰ ਇਹ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਦੋ ਕੁਝ ਹੈਗਾ। ਆਵਾਮ ਦੇ ਅਸੀਂ ਆਵਾਮ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ?
बल्ब बल्ब बंद कर दिया जाए और वही दोबारा दौर लालटेन वाले दौर में।
ਸਭ ਕੁਝ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਉਹੀ ਦੌਰ ਆ ਜਾਓ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਏਸੀ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰੋ ਨਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਕੀ ਹੈ। ਇਹ ਬੱਸਾਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ, ਵੈਗਨ ਘੰਟਾ ਘੰਟਾ ਬੱਸ ਸਟਾਪਾਂ ਤੇ ਖਲੋਣ, ਗਰਮੀ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਜ ਐਂ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੰਦੂਰ ਭਖਦੇ ਪਏ ਨੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇ।
बिल्कुल इस तरह पैंतालीस डिग्री जब दर्जा हरारत होगा तो फिर कैसे किसी का गुजारा होगा?
ਇਹ ਏਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ।